नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital Tv, मैं हूं आपके साथ कांची बंसल। यूपी में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनावों को लेकर सरगर्मियां तेज हो गई हैं। बीजेपी के अंदर खाने मतभेद की खबरों के बीच बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि यूपी में सरकार और संगठन में कोई बड़ा बदलाव नहीं होने वाला है। ये रिपोर्ट देखिए।
कई दिनों से यूपी में बीजेपी को लेकर चल रही अफवाह अब थमती दिखाई दे रही है। खबर है कि सीएम Yogi Adityanath और प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह के नेतृत्व में ही बीजेपी आगामी विधानसभा चुनाव में जाएगी। अगले एक या दो हफ्ते में यूपी कैबिनेट में बड़े फेरबदल होंगे, जिसमें कई नए चेहरे को जगह मिल सकती है। सूत्रों की माने तो AK Sharma को यूपी सरकार में बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी। यूपी में प्रदेश अध्यक्ष के बदलने की अटकलों को पार्टी केंद्रीय नेतृत्व की तरफ से विराम लगा दिया गया है। यूपी चुनाव से पहले संगठन और सरकार की समन्वय बैठकें लगातार होंगी। पिछले दिनों लखनऊ में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सह कार्यवाहक दत्तात्रेय होसबोले ने संघ के पदाधिकारियों और बीजेपी के बड़े नेताओं से फीडबैक लिया था। सह कार्यवाहक दत्तात्रेय होसबोले के फीडबैक के आधार पर बीजेपी ने संगठन महासचिव BL Santhosh को लखनऊ में भेजा था। उन्होंने तीन दिन तक कई बैठकें की। keshav maurya, स्वामी प्रसाद मौर्य समेत कई मंत्रियों से BL Santhosh ने मुलाकात की। इसके अलावा BL Santhosh ने संघ और पार्टी के शीर्ष पदाधिकारियों के साथ भी बैठक की। इस बीच खबर है कि बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह को बदला जा सकता है। उनकी जगह उप मुख्यमंत्री keshav maurya प्रसाद को उप मुख्यमंत्री के साथ ही पार्टी प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी भी दी जा सकती है। लेकिन अभी केंद्रीय नेतृत्व किसी भी तरह का रिस्क लेने के पक्ष में नहीं है। सूत्रों के अनुसार बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा जुलाई में यूपी के दौरे पर जाएंगे। BL Santhosh की बैठक के दौरान सबसे ज्यादा चर्चा AK Sharma को लेकर हुई। सबके मन में सवाल था कि क्या AK Sharma को योगी मंत्रिमंडल में कोई अहम जिम्मेदारी दी जाएगी। सूत्रों के मुताबिक AK Sharma को मंत्रिमंडल में जगह देकर बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है। उनके हाथ में ब्यूरोक्रेसी की कमान सौंपने की भी चर्चा है। साथ ही Yogi Adityanath कैबिनेट में जल्द ही बड़े फेरबदल की भी संभावना है। मंत्रिमंडल में अभी मंत्रियों की संख्या चौवन है, जबकि इनकी अधिकतम संख्या साठ तक हो सकती है। आगामी विधानसभा चुनाव को देखते हुए मंत्रिमंडल से कई कमजोर मंत्रियों की विदाई हो सकती है। वहीं जातीय व क्षेत्रीय समीकरणों को देखते हुए कुछ नए विधायकों को मंत्री बनाने की भी अटकलें जोरों पर हैं। उत्तर प्रदेश में लंबे समय से योगी कैबिनेट के विस्तार की अटकलें चलती रही हैं, लेकिन कोरोना महामारी के चलते मंत्रिमंडल विस्तार नहीं किया जा सका। अब जब स्थिति नॉर्मल हो रही है और विधानसभा चुनाव में ज्यादा वक्त नहीं बचा है, मुख्यमंत्री की मंशा मंत्रिमंडल को मजबूत करने की है, क्योंकि बीजेपी का केंद्रीय नेतृत्व कई मंत्रियों के कामकाज से संतुष्ट नहीं है। विभाग के अधिकारी भी उनकी बात नहीं सुनते। वहीं कई नए चेहरे भी ताजपोशी के लिए कतार में खड़े हैं। ऐसे में जेपी नड्डा प्रदेश के बड़े नेताओं संग मिलकर कैबिनेट में फेरबदल पर चर्चा करेंगे। संभावना है कि फरवरी के पहले सप्ताह में योगी कैबिनेट का विस्तार हो सकता है।
उत्तर भारत में यूपी बीजेपी का सबसे मजबूत किला है। बीजेपी और संघ किसी भी कीमत पर यूपी जैसे बड़े राज्य को अपने हाथ से निकलने देना नहीं चाहते। इसीलिए बीजेपी आलाकमान और संघ लगातार बीजेपी के संगठन को कसने में जुटा हुआ है। अभी के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए Capital Tv. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।